हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है find the value of 777 1/5 plus 777 2/5 plus 777 3/5 plus 777 4/5। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले देखिए दोस्तों हम इस स्टेप को एक बार लिख लेते हैं। देखिए 777 1/5 plus 777 2/5 plus 777 3/5 plus 777 4/5। तो हमारे पास जो गिवन था हमने वो स्टेप लिख लिया है। फिर उसके बाद क्या करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पर 777 यहाँ पर प्लस का साइन ऐड कर लेना है और ये क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा 1/5, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी उसी प्रकार करना है 2/5। देखिए यहाँ पर भी उसी प्रकार करना है। देखिए 777 एज इट इज़ लिख देना है और ये 3/5 और ये देखिए दोस्तों 777 प्लस 4/5। अब देखिए दोस्तों जो भी 1/5, 2/5, 3/5, 4/5 इन्हें ऐड कर लेना है सेपरेटली, क्यों है डिनोमिनेटर वो सेम है। तो देखिए सबके डिनोमिनेटर 5, इसमें 5, इसमें 5 और इसमें 5, चारों जगह पर हमारे पास डिनोमिनेटर 5 है। तो इन्हें अलग ऐड करना है। देखिए इसे अलग ऐड करना है, 7 7 7 को अलग ऐड करना है और इन्हें अलग ऐड करना है। देखिए इन्हें अलग ऐड करना है। तो हम 7 7 7 plus 7 7 7 plus 7 7 7 plus 7 7 7 को अलग ऐड करेंगे और इन्हें अलग ऐड करेंगे। देखिए 1/5, 2/5, 3/5 और ये 4/5। तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर प्लस का साइन आएगा, देखिए डिवाइड में 5 आ जाएगा और देखिए सबका डिनोमिनेटर सेम है तो मैंने सबका डिनोमिनेटर एक साथ ले लिया एलसीएम। देखिए 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4, तो ये कितना आ जाएगा देखिए, ये देखिए यहाँ पर प्लस का साइन रहेगा, ये कितना आ जाएगा देखिए आ जाएगा 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 3 6, 6 प्लस 4 10, तो ये कितना आ जाएगा 10/5, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास 2 आ जाएगा। अब हम इसे ऐड करते हैं, तो देखिए ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ऐड कर सकते हैं या डायरेक्टली आप क्या करेंगे दोस्तों, देखिए 7 7 7 इंटू 4 कर देंगे, क्योंकि एक ही टर्म हमारे पास 4 टाइम्स है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पर 7 7 7 इंटू 4 करेंगे। देखिए कितना आ जाएगा, 4 इंटू 7 कितना होता है 8, 2 कैरी 30 0 3 कैरी 28 और 3 कितना होता है 31, ठीक है। तो ये हमारा कितना आ जाएगा दोस्तों, ये 3108 आ जाएगा और यहाँ से कितना है हमारे पास 2 है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना आ जाएगा देखिए 3110। तो देखिए दोस्तों 3110 इस क्वेश्चन का हमारा आंसर है, जो हमारे ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है। तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना है दोस्तों 3110 है।
तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले आपको यहाँ पर प्लस का साइन लगा लेना है, ठीक है दोस्तों, प्लस का साइन लगा लेना है और सबको सेपरेटली आपको ऐड कर देना है। हमने तो इसमें मल्टीप्लाई किया था और ये जो टर्म्स होती है इन्हें आपको सेपरेटली ऐड कर देना है। दोनों को सॉल्व करने के बाद आपको एक जगह पर उन्हें ऐड कर देना है और अपना आंसर निकालना है। इस क्वेश्चन में हमारा आंसर था थ्री वन वन ज़ीरो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।